हर रोज खाएं ये पांच चीजी कभी बूरे नहीं होंगे और पूरी जिंदगी सुगरोग, कोलोस्ट्रोल, पेट के रोग, मोटापा, जोडों का दर्द, कमजोर आँखें और दिल से जोड़ी विमारियां आपको कभी नहीं होंगे नमस्कार दोस्तो, दोस्तो आज की इस वरियों में हम आपके लिए पांच ऐसी चमतकारी चीजों के लेकर आई हैं, जिनका आपने हर रोज सेवन करना है, और यदि आप दोस्तो इनका हर रोज सेवन करेंगे, तब आपको इनके चमतकारी का फाइदे दिखाए देंगे, और आपको जीवन में कभी बुड़ापा नहीं आएगा। यदि आपके सरीर में bad cholesterol बहुत अधिक बड़ा हुआ है तो ये नूसका उस बड़े हुए bad cholesterol का भी इलाज है और आपके सरीर में bad cholesterol की मातरा को कम करेगा और अच्छे cholesterol की मातरा को बढ़ाएगा और दोस्तों ये आपके सरीर का cholesterol बिल्कुल सही हो जाएगा तब आपको झीवर म और इस आपके हार्ड अटेक का भी इलाज करेगा हार्ड अटेक को आने से रोक देगा दोस्तो यदि आपका वजन बहुत अधिक बड़ाफ है और आप अपने इस पेट की चरवी को कम करना चाहते हैं तब भी ये चीज़ें आपके लिए किसी वर्दान से कम नहीं है क्योंकि ये आपके मुटापे को तेजी से कम करने का काम करेंगी आपकी पेट के साथ साथ कंधे, कमर और जांगो की चरवी भी बिंगल जाएगी आप बिलकुल सिलिम और फिट बन जाएगे सिलिम बोड़ी के मालिक बन जाएगे दोस्तो यदि आपकी आँखों पर चस्मा लगा हुआ है और आप अपनी आँखों से चस्मे को हटाना चाहते हैं और अपनी आँखों की रोसनी को बढ़ाना चाहते हैं क्योंकि आपको इन पांच चीज़ों का हर रोस सेवन करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपकी आँखों की रोसनी बढ़ जाएगी और आपकी आँखों से हमेशा हमेशा के लिए चस्मा उतर जाएगा दोस्तो यदि आपके सरीर की हडियां कम जोड हैं और आप अपने सरीर की हडियों को मजबूत बनाना चाहते हैं वजर के समान मजबूत बनाना चाहते हैं तब भी आपको इन पांच चीज़ों का सेवन करना चाहिए क्योंकि यदि आप ऐसा करेंगे तब आपके सरीर की कैल्सियम की कमी पूरी हो जाएगी क्योंकि ये पाँचों चीजें कैल्सियम का खजान है और आपके सरीर की हाड़ियों को वजर के समान मस्बूत बना दिती है दोस्तों यदि आपको जोणों का दर्ध है, घुटनों का दर्ध है, हाथ दर्ध है, पैर दर्ध है, कंदे का दर्ध है या कलाई का दर्ध है तो उसके लिए भी ये पांचों चुझें एक रामबान है क्योंकि ये आपके स्रील में कैल्सियम की कमे का इलाज करेंगी और आपकी हाडियों को मस्बूत बनेंगी और यदि आपकी हाडिया मस्बूत होंगी तब आपको जोडों का दर्द नहीं होगा कंधे का दर्द नहीं होगा कमर का दर्द नहीं होगा घुटनों का दर्द नहीं होगा कलाई का दर्द नहीं होगा हाथ का दर्द नहीं होगा यानि ये आपके सभी तरहेंके दर्दों का भी इलाज है दोस्तो इस के साथ में दोस्तो ये नुस्का आपके सरीर की immunर्ण पावर रोगों से लड़ने की सक्ती को भी बहुत अधिक बड़ा देगा और यदि आपके सरीर में रोगों से लड़ने की सक्ति हाई होगी तब आप बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे यनि बहुत त्रहें की बीमारियां आपके आसपास नहीं आएगी और आपके चहरे पर तेज आ जाएगा दोस्तों आपको पेट के रोगों का सामना दोस्तों आपके सरीर में खून की कमी पुरी हो जाएगी आपको खून की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा और ना सिर्फ आपके सरीर में खून की कमी पुरी होगी बलकि आपके सरीर का खून साफ हो जाएगा उसमें कोई गंदगी नहीं होगी और यदि आपके सरीर का खून साफ है तब आपके चेहरे पर तेज आ जाएगा आपकी सुंदरता निखर जाएगी आपका चेहरा बिलकुल जमा बन जाएगा और आपको कभी कोई भी विमारी नहीं लगेगी ऐसी है ये पांचों चमतकारी चीजें जिनका आपने हर रोज जनते हैं ये कैलसियम का खजान है और हमारे पाचंतंतर को मस्बूत बनाने का काम करता है मुटापे को कम करता है और हमें सलीम और फिट बनाता है हमारे सरीर में अनर्जी को बरकार रखता है हमारे सरीर की हर तरह की कमचोड़ी का इलाज करता है ये है सफेति खाने का तरीक आपके सरीर की हार त्रहें की कमजोरी का इलाज करती है किसमिस और जो तीसरी समें चीज है वो है दोस्तो रागी दोस्तो रागी के भी बहुत सारे फाइदी है और दोस्तो करनाटक साइड में तो रागी बहुत अधिक पाई भी जाती है और वहां के लोग इसका बहुत अधिक सेवन भी करते हैं दोस्तों ये बहुत अधिक चमतकारी चीज है ये आपके सरीर के बहुत त्रहें के रोगों का इलाज करती है आपके सरीर की इम्यून पावर को बढ़ाती है आपके सरीर को गठिला बनाती है आपके सिरे की कमजोरी का इलाज करती है और जो अगली इसमें चीज है वो है दोस्तो चिया सीड और दोस्तो चिया सीड के फाइद भी आप जानते ही होंगे क्योंकि चिया सीड से मुटापा बड़ी तेजी से कम होता है सुगर लेवल को कंटोल करने का काम करती है हार्ट ब्लोके से बचाती है कोलोस्टोल को सही करती है आपके पेट के रोगों का इलाज करती है पाचन दंदर को मसबोत बनाने का काम करती है और जो पाचवी चीज है वो है दोस्तो सेव और दोस्तों सेव के बारे में तो कहा भी जाता है कि यदि कोई व्यक्ति हर रोज सेव का सेवन करता है तब उसको जीवन में कभी भी डोक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ती यानि आपने इन पांचों चीजों का सेवन हर रोज करना है आप एक यदि की इतने सारे फाइदे हैं जब यह पांचों मिल जाएंगी तब आप इनके फाइदे सोख सकते हैं अपने इस तरीर के लिए अब जानते हैं इसका सेवन आपने करना कैसे है दोस्तों रागी रागी की या तो आपने रोटी बना कर 10 किसमिस डालनी हैं, और 1 चमर डालनी हैं, J90, इनको रात बर के लिए आपने भेगोकर रख दे लैं, और सुबे, 20 मूँदू, आपने क्या करना है? इनको दूद के साथ इन की समुदी बनानी है, और समुदी बना कर इनका सेवन करना है, आपने हर रोज बासिने, इन तीनों का सेवन आपने ऐसे करना है, और अब आ गई आप सेव की बाद, तो सेव को आपने हर रोज 11 से 12 बजे के बीच में खाना है, यानि एक सेव का आपने हर रोज सेवन करना है, और दोस्तों यदि आप इन पांचों चीजों को हर रोज खाए तब आपके स्रीर के हारत रहें की कमजोडी का इलाज हो जाएगा, आपके स्रीर में कोई भी कमजोडी नहीं होगी, आपके चेहरे पर तेज आ जाएगा, आपको कभी बुढ़ापा नहीं आएगा दोस्तों, आपके diabetes बिलकुल कंट्रोल हो जाएगी, आपको diabetes की समस्या का साम नहीं करना पड़ेगा, diabetes वाले इसमें किसमिस का प्रियोग ना करें, वैसे 4-5 किसमिस का प्रियोग कर रहे थे तो इनको कोई प्रोब्लम भी नहीं होगी, आपको कभी heart blockage नहीं होगी, ना आपको heart attack आएगा, दोस्तों, पेट के रोग बिलकुल सही हो जाएगा, आपको immune power high होगी, रोगों से लड़ने की सकती बढ़ जाएगी, दोस्तों, आपके सरीर की हड्या, वजर के समान मसबूत बन जाएगी, खून की कमी का इलाज हो जाएगा, तो दोस्तों, आप भी आज से ही इन 5 चीज़ों का सेवन सुरू करतीजी, यदि आप सवस्त रहना चाहते और हरत रहें की बीमारी से बचे रहने चाहते हैं, तो दोस्तों, यह थी हमारी वडियो, अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे, तो प्लीज लाइक और शेयर जूर कीजिए, इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइबर बटन के साथ, जो बेल का आइकोन है, उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिकेशन आते रहें, धन्यवाद दोस्तों.